हेलो फ्रेंड, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल Rashid ki business idea. jarua Pashu Mandi से पार्ट टू का वीडियो लेकर आए हैं और पार्ट टू का वीडियो थोड़ा सा लेट अपलोड कर रहा हूं मैं, तो वीडियो में आपको बहुत सारी गाय देखने को मिलेगी जो कि 20 लीटर 20 लीटर प्लस वाली भी गाय, और इन सभी गायों का जो वीडियो में देख पा रहे हैं अभी आगे सभी का डिटेल देने वाला हूं। बहुत सारे लोग मुझे व्हाट्सएप मैसेज, व्हाट्सएप कॉलिंग कर रहे हैं और गाय लेना चाह रहे हैं, तो उनको हेल्प भी कर रहा हूं मैं। और हेल्प यानी मतलब जहां से जो भी हमसे हेल्प होता है, यानी कोई भाई गाय ख़रीदना चाह रहे हैं तो अगर किसी तरह का उनको जानकारी चाहिए कि मंडी कैसे पहुंचा जाए, क्या सुविधा होगी, तो वो सारा डिटेल आपको मैं हेल्प करके बता सकता हूं। प्लस जो अगर फार्म से गाय लेना चाहते हैं तो मेरे कंसल्ट में कोई फार्मर है तो मैं दो चार फार्मरों का नंबर दूंगा, आप खुद से आकर वहां गाय ले सकते हैं, उसमें मेरा कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं होगा, बस मैं नंबर और एड्रेस दे सकता हूं। तो खैर चलिए वीडियो शुरू करते हैं और जानते हैं इस गाय का डिटेल, जो कि यहाँ पर दो गाय देखने को मिल रहा है। और हाँ, मेरा नंबर आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जाकर आप वहाँ से ले सकते हैं। तो दोनों गाय के अडर की बनावट जो है देख सकते हैं, काफ़ी शानदार गाय है डेयरी फार्म के लिए। और दोनों गाय का एक एक करके डिटेल देंगे, जो कि गाय का लेंथ वगैरह देख सकते हैं, काफ़ी बढ़िया है। तो सबसे पहले आपको राइट साइड वाली गाय का डिटेल दे दूं, जो कि ये गाय दांत में मिली हुई है और 20 लीटर इसके नीचे दोनों समय का दूध बताया जा रहा है ऑनर द्वारा, और कीमत 67,000 रखा गया है, सड़सठ हज़ार रुपया प्राइस बताया जा रहा है। और बच्चा इसके नीचे फीमेल है, जो कि करीब से एक बार और थनों की बनावट देख सकते हैं। और ये जो लेफ्ट साइड में गाय देख पा रहे हैं, ये गाय छः दांत पे है और इसके नीचे 18 लीटर मिल्क बताया जा रहा है दोनों समय का, और 65,000 रेट रखा है उस गाय का, बच्चा मेल है। तो दोनों गाय को इस एंगल से देख सकते हैं। तो दोनों ही गाय काफ़ी अच्छी है और मिल्किंग में भी काफ़ी ठीक ठाक है। तो इस तरह की गाय jarua Pashu Mandi में उपलब्ध हो जाती है और भी इस मंडी में अच्छी हेल्दी गाय मिल जाएगी। तो आप jarua Pashu Mandi आकर गाय खरीद सकते हैं। यहाँ से ट्रांसपोर्टिंग सेवा भी उपलब्ध हो जाता है। आप बंगाल या फिर महाराष्ट्र या झारखंड गाय ले जाना चाहते हैं तो बहुत आसानी से ले जा सकते हैं। चलिए यहाँ पर इस गाय का डिटेल दूं, जो कि देख सकते हैं ये गाय छः दांत पे है और काफ़ी शानदार गाय है, देख सकते हैं। बॉडी की जो बनावट है उस पर नोटिस करें, काफ़ी शानदार गाय, कहीं से किसी तरह का गाय में कोई दिक्कत नहीं समझ में आ रहा है, जो कि हेल्थ भी काफ़ी बढ़िया है, हाइट भी अच्छा है। गर्मी ज़्यादा है जिसकी वजह से थोड़ा सा गाय आपको हफ्ती भी दिख रही होगी। तो गर्मी काफ़ी बिहार के अंदर में अभी गिर रहा है, जैसा यहाँ पर अभी टेम्परेचर 42 43 देखने को मिल रहा है। तो ये गाय जो कि घुमा कर दिखाया जा रहा है और अडर की जो बनावट है देख सकते हैं, काफ़ी शानदार बिग साइज़ की अडर की गाय है ये। दांत में छः है और इसके नीचे दूध दोनों समय का 21 लीटर बताया जा रहा है, 21 kg इसके नीचे मिल्क बताया जा रहा है। और इस गाय का जो प्राइस रखा है आज की मंडी में मात्र सेवेंटी सिक्स थाउजेंड रखा गया है, छिहत्तर हज़ार रुपये कीमत है। बच्चा इसके नीचे मेल है, तो प्राइस फिक्स नहीं होता मंडी में, कम ज़्यादा करके दे दिया जाएगा आपको। तो यहाँ पर एक और अच्छी गाय देखने को मिल गई डेयरी फार्मिंग के लायक। वीडियो को पूरा देखते रहें, आगे बहुत सारी गाय आपको देखने को मिलेगी, तो वीडियो स्किप ना करें, वीडियो को अंत तक देखते रहें। ये गाय दांत में मिली हुई है और थनों की जो बनावट है वो देख रहे हैं आप क्लियर। तो एक बार और देख सकते हैं इस एंगल से, काफ़ी बढ़िया गोल अडर की गाय है ये। दांत में ये गाय मिल चुकी है। और ब्यात की अगर बात करें तो इस गाय का जो ब्यात बताया गया है दूसरा ही बताया जा रहा है और इसके नीचे अठारह लीटर दूध बताया जा रहा है। तो एक बार और करीब से आपको थनों की जो बनावट है देखने को मिला। और ये सिक्सटी नाइन थाउजेंड गाय का प्राइस बता रहे हैं, तो उनहत्तर हज़ार रुपये इस गाय का कीमत रखा गया है। इस एंगल से भी थनों की बनावट दिखा रहा हूँ मैं। मंडी में भीड़ भाड़ काफ़ी ज़्यादा होता है, कंजेस्टेड जगह की वजह से बहुत सारी गाय का आपको क्लियर पूरा जो है बॉडी नहीं दिखा पाता हूँ। तो ये गाय देख सकते हैं, आपको कोशिश कर रहा हूँ उनहत्तर हज़ार रुपया इसका रेट है और कोशिश कर रहा हूँ कि बढ़िया से इसका बॉडी कवर किया जाए। तो अगली गाय के तरफ चलेंगे और यहाँ पर इस गाय का भी डिटेल देंगे। देख सकते हैं मंडी बिल्कुल खचाखच भरा हुआ है और काफ़ी बढ़िया मंडी लगा है। इतना गर्मी होने के बावजूद भी अच्छी मंडी लग रही है। बीस बाईस लीटर वाली गाय उपलब्ध हो रही है मंडी में। तो ये गाय जो देख रहे हैं आप अपने स्क्रीन पर दांत में मिली हुई है और ये गाय का जो ब्यात है वो तीसरा बताया गया है, यानी तीसरी बार ब्याई है। बछड़ा बच्चा इसके नीचे अभी इस समय है। तो इसका जो दूध बताया जा रहा है दोनों समय का बाईस लीटर बताया गया है ऑनर द्वारा। तो इसके जो थनों की बनावट है वो आप लोगों को एक बार दिखाना चाहेंगे और उसके बाद प्राइस भी बताएंगे इस गाय का। थनों की जो बनावट है देख सकते हैं आप। और यहाँ पर बीच में थोड़ा सा भीड़ भाड़ हो जा रहा है जिसकी वजह से आपको ज़्यादा देर तक मैं नहीं दिखा पाया। एक बार और कोशिश करता हूँ, देख सकते हैं इकहत्तर हज़ार रुपये इस गाय का प्राइस रखा गया, सेवेंटी वन थाउजेंड, बाईस लीटर दूध बताया जा रहा है। तो चलिए कुछ और गाय का डिटेल देता चलूँ मैं आपको, जो कि यहाँ पर देख सकते हैं एच एफ ब्रीड की गाय देखने मिल रही है, चार दांत की। और इसका क्या है पूरा डिटेल वो आगे देता चलूँ मैं आपको, जो कि गाय देख सकते हैं पहले ब्यात की है, काफ़ी खूबसूरत भी है, कद काठी भी ठीक ठाक है पहले ब्यात के हिसाब से। और यहाँ पर इसके नीचे जो दूध बताया जा रहा है ऑनर द्वारा सोलह लीटर बताया जा रहा है। और इस गाय का कीमत सिक्सटी थ्री थाउजेंड रखा गया है, तिरसठ हज़ार रुपया प्राइस बताया गया है। बच्चा इसके नीचे बछड़ा है, मेल बच्चे के साथ में है। थनों की जो बनावट है वो देख सकते हैं आप। और मंडी में जब भी गाय आप ख़रीदने के लिए आएँ तो आप जानकार लोगों के साथ आएँ या फिर आपको जानकारी होना बहुत ज़रूरी है। मंडी में गाय ख़रीदना इतना आसान नहीं होता है। कोशिश करता हूँ कि लोगों के लिए आसानी पैदा करूँ और हमसे जहाँ तक सहायता हो हम लोगों की सहायता करें। बहुत सारे लोगों को मैं जो है हेल्प कर रहा हूँ। कमेंट करते हैं, नंबर मांगते हैं तो उन्हें नंबर भी देता हूँ और बातचीत करके जो हमसे उचित हेल्प चाहिए होता है और हमसे सहायता देने लायक होता है तो ज़रूर उनका सहायता करता हूँ। तो यहाँ पर इस गाय का डिटेल अब देता चलूँ मैं, जो कि ये गाय चार दांत पे है और सत्रह लीटर मिल्किंग कैपेसिटी इसके नीचे बताया जा रहा है दोनों समय का। और इस गाय का प्राइस सिक्सटी सेवन थाउजेंड रखा गया है, सड़सठ हज़ार रुपये कीमत बताया जा रहा है। थनों की जो बनावट है देख सकते हैं आप। और इस एंगल से एक बार बॉडी दिखा दूं आपको। बच्चा मेल है इसके नीचे, चार दांत की ही गाय बताई जा रही है, सत्रह लीटर दूध बताया गया है। तो ख़ासकर वेस्ट बंगाल के लोग बहुत सारे हैं जो मुझे व्हाट्सएप कॉलिंग करके जानकारी ले रहे हैं और गाय लेना चाहते हैं। तो थोड़ा सा हेजिटेशन होता है उनके दिल में कि जब वेस्ट बंगाल से बिहार के अंदर में jarua Pashu Mandi या bakhtiarpur pashu Mandi से गाय लेंगे तो किसी तरह का कोई समस्या तो नहीं होगा। तो मैं उनको श्योरिटी भी नहीं देता हूं, लेकिन हाँ इतना ज़रूर कहता हूं कि अगर जानकारी है, आप पहले आ चुके हैं या आपके आस वहाँ पे आसपास में कोई लोग ऐसे हैं जो यहाँ आए हैं तो उनके संपर्क में रहकर आप आ सकते हैं मंडी में, किसी तरह का कोई दिक्कत नहीं होगा। ट्रांसपोर्टिंग वगैरह भी उपलब्ध हो जाता है। ट्रांसपोर्टिंग के मामले में लोग बहुत डरे हुए हैं क्योंकि जब ट्रांसपोर्टिंग करवाते हैं तो थोड़ा सा दिक्कत करते हैं पुलिस वाले लोग। तो आप अगर मिल्किंग वाली गाय dairy farming के लिए ले रहे हैं तो जहाँ तक मुझे नहीं लगता कि ऐसा कुछ रास्ता में समस्या होने वाला है, लेकिन समस्या होता है, उतना समस्या नहीं होगा। आपको मंडी का पूरा चालान वगैरह कट कर मिलेगा, तो आप आकर यहाँ से ट्रांसपोर्टिंग करवा सकते हैं। बहुत सारे लोग लेकर जाते भी हैं मंडी से गाय जो है कि वेस्ट बंगाल या फिर झारखंड के अंदर में। तो ये गाय जो देख पा रहे हैं आप, दांत में मिली हुई है, बारह लीटर इसके नीचे दूध बता रहे हैं दोनों समय का, और फिफ्टी टू थाउजेंड डिमांड रखा गया है, बावन हज़ार रुपया। बच्चा इसके नीचे यहाँ पर जो देख रहे हैं फीमेल बच्चा है, बछिया। और अगली गाय का भी डिटेल दे दूं, उसके बाद फिर कोशिश करूंगा कि वीडियो को अंत किया जाए। तो कोशिश कर रहा हूं एक दो गाय का और डिटेल आप लोगों को देता चलूं। ये जो गाय है दांत में मिली हुई है, थोड़ा सा वीक देखने को मिल रही है ये गाय, लेकिन दूध वगैरह की बात करें तो जो डिटेल मिला है वो आपको दूंगा। दूध इसके नीचे चौदह लीटर बताया जा रहा है दोनों समय का, और पचपन हज़ार रुपया कीमत रखा गया है, जो कि पीछे साइड से कवर करता हूँ इसका ऑर्डर वगैरह। और काफ़ी देख सकते हैं यहाँ पर कंजेस्टेड है, ये साइड भी गाय, इधर भी गाय, तो दिक्कत होता है कहीं ना कहीं। तो आप वीडियो को मैनेज करें, और बहुत मुश्किल से वीडियो बनाता हूँ भाई, तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दे यार, और चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लें। जो कि ये गाय दांत में मिली हुई है, चौदह लीटर दूध बताया जा रहा है, और पचपन हज़ार रुपये कीमत इस गाय का रखा गया है, जो कि बच्चा मेल है इसके साथ में, बछड़ा बच्चे के साथ में ये गाय आप देख पा रहे हैं। तो चलिए वीडियो को यहीं कर देते हैं अंत। वीडियो कैसा लगा ये हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर कर दें।